नमस्ते। आज हम कक्षा 8 के लिए भारतीय स्वतंत्रता संग्राम Indian Independence Struggle के बारे में पढ़ेंगे। इस पाठ को पढ़ने का उद्देश्य, इस पाठ में हम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बारे में जानेंगे। इस अध्याय में हम 1857 के विद्रोह के बारे में सीखेंगे। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे ईस्ट इंडिया कंपनी के नीतियों का भारतीयों के ऊपर प्रभाव, सिपाही विद्रोह कैसे जन विद्रोह में परिवर्तित हुआ, कंपनी का विद्रोह के ऊपर जवाब और विद्रोह के नतीजे। 18वीं सदी के मध्य तक ईस्ट इंडिया कंपनी भारत पर निरंकुश शासन कर रहा था। उनकी हुकूमत और नीतियों से राजाओं, रानियों, किसानों, जमींदारों, आदिवासियों, सिपाहियों सब पर तरह तरह के असर पड़े। आमतौर पर उनके शासन से अधिकांश लोग दुखी थे। ईस्ट इंडिया कंपनी की नीतियों का प्रभाव। प्रथम, नवाबों और राजाओं की घटती सत्ता। 18वीं सदी के मध्य से राजाओं और नवाबों की ताकत छिनने लगी थी। उनके राजस्व वसूली के अधिकार व इलाके एक एक करके छिने जा रहे थे। ईस्ट इंडिया कंपनी ने झांसी की रानी लक्ष्मीबाई और पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्रों को जायज उत्तराधिकारी मानने से इनकार कर दिया। कंपनी ने 1856 में अवध को कुशासन के आरोप में उस पर कब्जा कर दिया। कंपनी ने ऐलान किया था कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल बादशाह होंगे। उनके वंशज को बादशाह नहीं माना जाएगा, वे केवल राजकुमारों के रूप में मान्यता दी जाएगी। बहादुर शाह जफर के मृत्यु के बाद उनके परिवार को लाल किले से निकालकर दिल्ली में कहीं और बसाया जाएगा। द्वितीय, किसान और सिपाही। गांव में किसान और जमींदार भारी भरकम कर वसूली के सख्त तौर तरीकों से परेशान थे। बहुत लोग महाजनों से लिए कर्ज नहीं लौटा पा रहे थे। इसके कारण उनकी पुश्तैनी जमीनें हाथ से निकलती जा रही थी। कंपनी के तहत काम करने वाले भारतीय सिपाहियों अपने वेतन, भत्तों और सेवा शर्तों के कारण परेशान थे।
और सेवा शर्तों के कारण
कंपनी उनके धार्मिक विश्वासों का सम्मान नहीं करती थी।
धार्मिक विश्वासों।
बहुत सारे सिपाही खुद किसान थे। वे अपने परिवार गांवों में छोड़कर आए थे। लिहाजा किसानों का गुस्सा जल्दी सिपाहियों में भी फैल गया। तृतीय, सुधारों पर प्रतिक्रिया। अंग्रेजों को लगता था कि भारतीय समाज को सुधारना जरूरी है। सती प्रथा को रोकने और विधवा विवाह का बढ़ावा देने के लिए कानून बनाए गए। अंग्रेजी भाषा की शिक्षा को प्रोत्साहन दिया गया। 1830 के बाद कंपनी ने मिशनरियों को खुलकर काम करने दिया और जमीन व संपत्ति जुटाने की भी छूट दी। 1850 में एक कानून बना जिससे ईसाई धर्म को अपनाना और आसान हो गया। बहुत सारे भारतीयों को यकीन हो गया था कि अंग्रेज उनका धर्म, उनके सामाजिक रीति रिवाज और परंपरागत जीवन शैली को नष्ट कर रहे हैं। सिपाही विद्रोह से जन विद्रोह तक। 8 अप्रैल 1857 मंगल पांडे को बैरकपुर में अपने अफसरों पर हमला करने के आरोप में फांसी पर लटका दिया गया। चंद दिनों बाद मेरठ में तैनात सिपाहियों ने नए कारतूसों के साथ फौजी अभ्यास करने से इनकार कर दिया। उन्हें लगता था कि उन कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया था। 9 मई 1857 मेरठ में 85 सिपाहियों को अफसरों का हुक्म न मानने के आरोप में 10 साल की सजा दी गई। अगले दिन सिपाहियों ने जेल पर हमला किया। 10 मई 1857 मेरठ के सिपाहियों ने फिरंगियों के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया। 11 मई 1857 मेरठ के कुछ सिपाही दिल्ली गए और दिल्ली में तैनात टुकड़ियों ने बगावत कर दी। 12 मई 1857 बहादुर शाह जफर को बगावत का नेता ऐलान कर दिया गया। एक हफ्ते में बगावत हर रेजिमेंट में फैल गई। उनको देखकर कस्बों और गांवों के लोग स्थानीय नेताओं, जमींदारों और मुखियाओं के पीछे संगठित हुए। नाना साहेब, पेशवा बाजीराव के दत्तक पुत्र, ने कानपुर से ब्रिटिश के खिलाफ युद्ध घोषित किया और स्वयं को पेशवा घोषित किया।
लखनऊ में बिरजिस कद्र को अवध का नवाब घोषित किया गया। नाना साहेब की तरह उन्होंने बहादुर शाह जफर को अपना बादशाह माना। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई नाना साहेब के सेनापति तात्या तोपे के साथ ब्रिटिश को भारी चुनौती दी। मध्य प्रदेश में राजगढ़ की रानी अवंतीबाई लोधी, फैजाबाद के मौलवी अहमदुल्लाह शाह, बरेली के बख्त खान और बिहार के कुंवर सिंह 1857 के युद्ध के कुछ और महत्वपूर्ण नेता थे। विद्रोही की सफलता देखकर लोगों को यह विश्वास हो गया कि अंग्रेजों का शासन खत्म हो चुका है। का जवाब। विद्रोह की शुरुआत में विद्रोहियों ने अंग्रेजों को धूल चटाई। उनकी संख्या विद्रोही सेनाओं से बहुत कम थी। उनका सामना करने के लिए इंग्लैंड से सैनिक लाए गए। विद्रोहियों को सजा देने के लिए कानून बनाए गए। सितंबर 1857 में दिल्ली पर पुनः अंग्रेजों ने कब्जा किया। बहादुर शाह जफर को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई और उनके बेटों को उनके सामने मार दिया गया। उनको अपने पत्नी के साथ रंगून जेल भेज दिया गया। मार्च 1858 में लखनऊ पर ब्रिटिश का कब्जा हुआ। जून 1858 में रानी लक्ष्मीबाई को मार दिया गया। हार का सामना करते हुए लोगों की हिम्मत टूटने लगी। अंग्रेजों ने भी लोगों को का विश्वास जीतने के लिए बहुत प्रयास किए। वफादार जमींदारों के लिए इनामों का ऐलान किया गया और उन्हें यह आश्वासन दिया गया कि उनकी जमीनों को हड़पा नहीं जाएगा। यदि विद्रोही अंग्रेजों के सामने समर्पण करते और उन्होंने किसी अंग्रेज की हत्या नहीं की हो तो वे मुकदमे से सुरक्षित रहेंगे, ऐसा आश्वासन भी दिया गया। इसके बावजूद सैकड़ों लोगों को फांसी पर लटकाया गया। 1859 में आज़ादी की पहली जंग समाप्त हुई। विद्रोह के नतीजे। भारत पर ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को समाप्त किया गया और उसे ब्रिटिश साम्राज्य का हिस्सा बनाया गया। ब्रिटिश मंत्रिमंडल के एक मंत्री को भारत मंत्री नियुक्त किया गया। उसे सलाह देने के लिए इंडिया काउंसिल की गठन हुई। भारत के गवर्नर जनरल को वायसराय का ओहदा दिया गया, जो अब इंग्लैंड के राजा अथवा रानी का निजी प्रतिनिधि बना। इस प्रकार भारत के शासन की जिम्मेदारी सीधा अंग्रेज सरकार के हाथों में आई।
ब्रिटेन के राजा अथवा रानी को भारत के सम्राट अथवा सम्राज्ञी की उपाधि दी गई। सेना में भारतीय सिपाहियों का अनुपात कम करने और यूरोपीय सिपाहियों की संख्या बढ़ाने का निर्णय लिया गया, लेकिन शस्त्रागार ब्रिटिश शासन के हाथों में रहा। बंगाल की सेना के प्रभुत्व को समाप्त करने के लिए यह योजना बनाई गई थी। देश के सभी शासकों को भरोसा दिया गया कि भविष्य में कभी उनके भूक्षेत्र पर कब्जा नहीं किया जाएगा। उन्हें अपने वंशजों तथा अपने दत्तक पुत्रों को सौंपने की इजाजत दी गई। इसके बदले उन्हें ब्रिटेन की रानी का आधिपत्य स्वीकार करना पड़ा। अंग्रेजों ने यह वादा किया कि वे भारत के लोगों के धर्म एवं सामाजिक रीति रिवाजों और परंपराओं का सम्मान करेंगे। निष्कर्ष। 1857 का विद्रोह भारत में ब्रिटिश शासन के इतिहास का एक अभूतपूर्व घटना थी। इसके कारण भारतीय समाज के कई वर्ग एकजुट हुए। हालांकि विद्रोह वांछित लक्ष्य को प्राप्त करने में विफल रहा, लेकिन इसने भारतीय राष्ट्रवाद के बीज को बोया। इस अध्याय में उपयोग किए गए कुछ शब्दों का अर्थ। मिशनरी, विदेश में रहकर ईसाई धर्म का प्रचार करने वाले धर्म प्रचारक। इंडिया काउंसिल, इंग्लैंड के भारत मंत्री को सलाह देने के लिए गठित परिषद। Governor general, East India Company के शासकीय अध्यक्ष महाराज्यपाल। वायसराय, इंग्लैंड के द्वारा राज किए गए जगहों पर इंग्लैंड के राजा अथवा रानी के निजी प्रतिनिधि, राजप्रतिनिधि।